कैसा रहेगा साल दो हज़ार चौबीस धनु राशि वाले जातकों के लिए? राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस youtube channel aasthaaurjyotishgyan में। कृपया करके मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मित्रों, आज का हमारा टॉपिक है कैसा रहेगा साल दो हज़ार चौबीस धनु राशि वाले जातकों के लिए। धनु राशि के लोग बहुत अच्छे और हंसमुख स्वभाव के होते हैं। यह लोग अपने प्रभावी, असाधारण और आध्यात्मिक प्रवृत्ति से किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं। इस राशि में जन्मे लोग महत्वाकांक्षी और दूसरों के लिए प्रेरणादायक होते हैं। यह पूरे उत्साह और साहस के साथ अपने काम को अंजाम देते हैं। इस राशि के लोग बातों से ज़्यादा काम करके दिखाने में भरोसा रखते हैं। अपनी ईमानदारी और वफादारी के कारण यह लोग खूब मान सम्मान पाते हैं। राशि स्वामी बृहस्पति, आराध्य देव श्री विष्णु नारायण, भाग्यशाली रंग पीला, राशि अनुकूल वार बृहस्पतिवार, रविवार एवं मंगलवार। करियर, कार्य व्यवसाय की दृष्टि से यह वर्ष प्रारंभ में आमदनी के नए स्रोत मिलने की उम्मीद है। इस वर्ष कोई नया कार्य प्रारंभ करेंगे तो उसमें सफलता मिलने की संभावना है। अप्रैल के बाद समय थोड़ा प्रभावित हो रहा है। उस समय छठे भाव में गुरु के प्रभाव से आपके व्यवसाय में उतार चढ़ाव का योग बन रहा है, किंतु इस साल शनि आपकी राशि से तीसरे भाव में खुद के घर में होंगे। यह आपके लिए बेहद शुभ है। किसी भी कार्य को करने के लिए आपका विश्वास, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आप भाग्य की जगह मेहनत पर यकीन करेंगे। जो लोग नौकरी बदलने या बिजनेस में कुछ नया करने का विचार कर रहे हैं, उनके लिए मई के बाद का समय काफ़ी बेहतर हो सकता है। परिवार, पारिवारिक दृष्टि से यह वर्ष मिला जुला रहेगा। व्यस्तता के कारण परिजनों को अधिक समय नहीं दे पाएंगे। अप्रैल तक पंचम भाव के गुरु के प्रभाव से नवविवाहित व्यक्तियों को संतान सुख की प्राप्ति होगी। संतान के लिए वर्ष का प्रारंभ अनुकूल रहेगा। पंचम स्थान के गुरु के प्रभाव से आपके बच्चों की शिक्षा के प्रति रुचि बढ़ेगी। विवाह योग्य संतान का विवाह हो जाएगा। अप्रैल के बाद समय थोड़ा प्रतिकूल होने से स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। चौथे भाव पर राहु का गोचर पारिवारिक माहौल खराब कर सकता है, इसलिए संतुलन बनाकर चलना होगा। स्वास्थ्य, राशि स्थान पर गुरु की दृष्टि के प्रभाव से शारीरिक रूप से आप संतुष्ट और स्वस्थ रहेंगे।
अप्रैल के बाद गुरु ग्रह का गोचर प्रतिकूल होने के कारण स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। छठे स्थान का गुरु पृथ्वी तत्व राशि में होने के कारण संक्रामक रोग या पेट संबंधी परेशानी दे सकता है। आर्थिक स्थिति। आर्थिक स्थिति से वर्ष का प्रारंभ अनुकूल रहेगा। एकादश स्थान पर गुरु ग्रह की दृष्टि प्रभाव से धनागमन में निरंतरता बनी रहेगी, परंतु अप्रैल के बाद गुरु ग्रह के गोचर के बाद आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहेगी। कुछ ऐसे खर्चे आ जाएंगे जिसके कारण आपका बजट बिगड़ सकता है। किसी को पैसे उधार ना दे, नहीं तो वापसी की उम्मीद कम है। परीक्षा प्रतियोगिता। प्रतियोगी परीक्षा के लिए यह वर्ष उत्तम है। पंचम भाव में गुरु के प्रभाव से उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत विद्यार्थियों को अच्छे शैक्षणिक संस्थान में प्रवेश मिल जाएगा। शनि की तीसरी दृष्टि का प्रभाव आपके आपके पंचम भाव में रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलने के लिए अत्यधिक परिश्रम करने की आवश्यकता भी रहेगी। अप्रैल तक का समय बेहद अनुकूल है, इसलिए इस समय पर अगर कोई परीक्षा प्रतियोगिता में आप सफलता प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं तो उसमें सफलता मिलेगी। उपाय: माता पिता, गुरु, सन्यासी और बड़े लोगों का आशीर्वाद लें। मंदिर या धार्मिक स्थान में केला या बेसन के लड्डू दान करें। तो चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि कैसा रहेगा साल दो हज़ार चौबीस का धनु राशि वाले जातकों के लिए एवं उपाय। तो चलिए मित्रों, अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस youtube channel aasthaaurjyotishgyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे aasthaaurjyotishgyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।